अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हमने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी इन केसेस पे जिसमें दोनों ऑब्जेक्ट वर्टिकली थे, जिसमें हमने एक्सेलरेशन का फार्मूला भी ड्राइव किया था और टेंशन का फार्मूला भी ड्राइव किया था। उसके बाद हमने जो है वो इसको डिस्कस किया था जब एक ऑब्जेक्ट हॉरिजॉन्टल हो और एक वर्टिकल हो। आज स्पेशली हमारा फोकस रहेगा जब ये inclined plane पे हो, यानी सर्टेन एंगल्स पे हो, तो फिर हम इनकी एक्सेलरेशन और टेंशन कैसे मालूम करेंगे। तो एक्सेलरेशन हम मालूम करते हैं W one sine theta one minus W two sine theta two upon M one plus M two, और टेंशन हम मालूम करेंगे M one M two G bracket sine theta one plus sine theta two upon M one plus M two से। तो आज हम प्रैक्टिस करेंगे इस टाइप के न्यूमेरिकल्स पे, जिसमें एक्सरसाइज में हमारे यहाँ तीन न्यूमेरिकल्स हैं, सेवनटीन, एटीन एंड नाइनटीन। अच्छा, प्रॉब्लम नंबर है नाइनटीन, जिसमें एक ऑब्जेक्ट जो है एक सर्टेन एंगल बल्कि थर्टी डिग्री पे है, वन फोर्टी सेवन न्यूटन इसका वेट है, और दूसरा ऑब्जेक्ट जो है वो वर्टिकली डाउनवर्ड है। तो ये वर्टिकली डाउनवर्ड जो है इसकी एंगल हम कहेंगे नाइन्टी डिग्री। तो यहाँ पे दो वेट हमें गिवन है, हमने इनकी एक्सेलरेशन भी मालूम करनी है, हमने इनका टेंशन भी मालूम करना है। तो फार्मूलाज हमारे पास एक्सेलरेशन और टेंशन के यहाँ पे ये हैं। फार्मूलाज की रिक्वायरमेंट को अगर आप चेक करें तो फार्मूलाज में हमें मासेस चाहिए, फार्मूलाज में हमें जो है वो W one sine theta one minus W two sine theta two चाहिए। तो ये चीज़ें हम सबसे पहले मालूम करके रखेंगे। तो सबसे पहले हम मालूम करेंगे इनके मासेस। एक वेट हमारे पास है वन फोर्टी सेवन न्यूटन और एक वेट है हमारे पास नाइन्टी एट न्यूटन। तो इससे मैं आप मालूम करें पहले वेट, हम वेट वन आपके पास है नाइन्टी एट न्यूटन, तो मास वन यहाँ से हमें मिलेगा डब्ल्यू अपान जी से। तो ninety eight divided by nine point eight, तो मास वन हमें मिलेगा टेन के जी। और मास टू हम मालूम करेंगे इस वेट में से, डब्ल्यू टू गिवन है वन फोर्टी सेवन, जिसको हम कहेंगे एम टू जी, जिसमें एम टू हमें मिलेगा one forty seven divided by nine point eight, तो ये मास हमें मिलेगा पंद्रह के जी। फार्मूलाज में एम वन एम टू चाहिए, वो पहले से ही हमने यहाँ पे जो है वो इन वेट से मालूम कर लिया है। उसके बाद हमें चाहिए W one sine theta one, W two sine theta two हमें चाहिए। तो यहाँ पे हम जो है वो इनका पहले डब्ल्यू वन साइन थीटा मालूम कर लें, W one sine theta one पहले इसका मालूम कर लें। वेट है नाइन्टी एट और साइन इसका है नाइन्टी डिग्री, तो ये हमें मिलेगा नाइन्टी एट इंटू वन, ये हमें मिल गया W one sine theta one. उसके बाद हम मालूम करेंगे W two sine theta two, डब्ल्यू टू कितना है हमारे पास 147 और साइन यहाँ पे है 30 डिग्री, तो साइन 30 की वैल्यू है वन अपान टू, तो ये हमें मिलेगा 73.5। अब ये हमने W one sine theta one एक मालूम किया, ये W two sine theta two मालूम किया। एक चीज़ यहाँ पे नोट करने जैसी है कि जैसे ही W one sine theta one इसका और W two sine theta two इसका जब आप मालूम करेंगे तो इन दोनों वैल्यूज़ में से आपने देखना है कि कौन सी वैल्यू बड़ी वैल्यू है। मिसाल अगर यहाँ पे 98 हमें बड़ा मिला है, 73.5 छोटा है, तो 98 बड़ा है तो हम एरो इस तरफ देंगे, इसका मतलब है कि ये ऑब्जेक्ट जो है वो इस तरफ नीचे आएगा। तो एरो देने के बाद जो है हम यहाँ पे लगाएंगे फार्मूला। तो यहाँ पे मासेस भी मिल गए, ये डब्ल्यू साइन थीटा इसका और इसका भी हमने मालूम कर लिया। मैंने पहले ही आपको बताया जो इन दोनों में बड़ी वैल्यू मिले, एरो उस तरफ देने के बाद यहाँ पे जो बड़ी वैल्यू होगी उसमें से छोटी वैल्यू को हम करेंगे माइनस। तो अब आ जाएं एक्सेलरेशन मालूम करें। एक्सेलरेशन में W one sine theta one पहले ही हमने कैलकुलेट करके रखा है, that is 98। W two sine theta two ये भी हमने मालूम करके रखा है यहाँ पे, that is 73.5 divided by M one M two. M one भी हमने मालूम करके रखा है, that is 10, और एम टू भी हमने मालूम किया है, that is 15। तो या तो ये हमें मिलेगा 24.5 डिवाइडेड बाय 25 और डिवाइड करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 0.98 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये हमें मिल गई एक्सेलरेशन। आ जाएं टेंशन मालूम करें। टेंशन का फार्मूला भी यहाँ पे लिखा हुआ है, M one M two G sine theta one sine theta two. तो इन्हीं वैल्यूज़ में हम लगाएंगे टेंशन। तो टेंशन का फार्मूला यहाँ पे लिखें, M one M two G sine theta one plus sine theta two divided by M one plus M two. M one हमने मालूम किया है 10, एम टू मालूम किया है 15, ये 9.8, साइन थीटा वन हमारे पास है 90 डिग्री और थीटा टू हमारे पास है 30 degree, divided by M one है 10 और ये है 15। तो 10 इंटू 15 ये 150 इंटू 9.8, साइन 90 की वैल्यू है 1 और साइन 30 की वैल्यू है 0.5 डिवाइडेड बाय 25। इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे, 150 into 9.8 into 1.5 divided by 25, तो टेंशन हमें मिलेगा 88.2 न्यूटन।
तो ये एक्सेलरेशन मिल गई और ये टेंशन मिल गया। अब इस जैसा ही एक और न्यूमेरिकल है 19 नंबर, जिसमें आप देख रहे हैं कि 490 न्यूटन एक ऑब्जेक्ट वेट है और दूसरा 245 न्यूटन वेट है। ये 30 डिग्री पे, ये 60 डिग्री पे। तो मैंने आपको बताया कि सबसे पहले हम यहाँ से मालूम करेंगे मासेस। आ जाएं इस वेट में से मास मालूम कर लें। W is equal to 490 newton जो है एम जी, तो मास मिलेगा 490 डिवाइडेड बाय 9.8। तो इसको हम डिवाइड करेंगे, ये हमें मिलेगा 50 के जी। तो एक मास हमें यहाँ से मिल गया जिसको हम एम वन कहते हैं, और दूसरा मास हमें मिलेगा यहाँ से जिसको हम डब्ल्यू टू कहें, 245 जो है एम टू जी। तो एम टू हमें मिलेगा 245 डिवाइडेड बाय 9.8, तो ये मिलेगा 25 के जी। तो सबसे पहले हम मासेस मालूम करेंगे। मासेस के बाद मैंने आपको बताया था कि फार्मूला की जो रिक्वायरमेंट है, जिसमें फार्मूला हमने यहाँ पे लिखा था, एक्सेलरेशन का फार्मूला है W one sine theta one minus W two sine theta two divided by M one plus M two. तो आपने W one sine theta one और W two sine theta two भी यहाँ पे मालूम करना है अलग से। डब्ल्यू वन की वैल्यू है 490 और थीटा वन इसकी है 30 डिग्री, तो 490 साइन 30 है 0.5, तो ये आपको मिलेगा 245। उसके बाद आपने इसका W two sine theta two करना है, ये मालूम करना है। डब्ल्यू टू है 245 और साइन है 60 डिग्री, साइन 60 की वैल्यू है 0.866, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपको मिलेगा 212.17। जैसे ही ये मालूम हो जाए तो इनमें आपने देखना है बड़ी वैल्यू कौन सी है। अगर ये बड़ी वैल्यू है तो इसमें से हम इसको माइनस करेंगे फार्मूला में। इन केस अगर ये वैल्यू बड़ी आती तो हम फार्मूला लिखते W two sine theta two minus W one sine theta one. यानी कहने का मतलब कि फार्मूला में जो बड़ी वैल्यू होगी उसको पहले रखेंगे, छोटी वैल्यू को हम बाद में रखेंगे। तो यहाँ पे हमें जो है वो ये बड़ी वैल्यू 245 मिला है यहाँ पे, और W two sine theta two की वैल्यू हमें मिली है 212.17। मास वन हमें यहाँ पे मिला 50 और दूसरा मिला हमें 25। तो 32.83 डिवाइडेड बाय 75, तो एक्सेलरेशन मिलेगी 0.437 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
अब टेंशन का फार्मूला हम यहाँ पे लिखें, M one M two G sine theta one plus sine theta two upon M one plus M two. M one की वैल्यू हमें यहाँ पे मिली थी फिफ्टी और एक ट्वेंटी फाइव और nine point eight sine theta one thirty, theta two है sixty divided by fifty plus twenty five. आप इनको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा one double two five zero और साइन थर्टी की वैल्यू है पॉइंट फाइव और इसकी वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा one point three double six divided by seventy five. तो टेंशन हमें मिलेगा two hundred and twenty three point one one newton. तो ये हो गया टेंशन और ये हो गई एक्सेलरेशन। अगेन मैं आपको बता दूं, जब आपने फार्मूलाज लगाने हैं तो डब्ल्यू वन आपने उसको कहना है जो नीचे आ रहा है, या फिर जो बड़ी वैल्यू है उसको आपने पहले रखना है। अगर मिसाल के तौर पे अगर ये वाली वैल्यू बड़ी आती तो यहाँ पे हम पहले डब्ल्यू टू लिखते, W two sine theta two minus W one sine theta one. अगर हमने उल्टा लिख लिया तो एक्सेलरेशन हमें माइनस में मिलेगी। तो इसलिए एरो देना बहुत ही ज़रूरी है कि ये इस तरफ जो है वो आएगा, क्योंकि जो बड़ी वैल्यू होगी उस तरफ हम देंगे एरो। ये लास्ट न्यूमेरिकल है, इसमें हमने एक्सेलरेशन मालूम करनी है और टेंशन मालूम करना है। तो इसमें एक वेट आपका है one ninety six, W one है वन नाइन्टी सिक्स न्यूटन और इसकी एंगल है थीटा वन है थर्टी डिग्री, और दूसरा वेट जो है डब्ल्यू टू है वन नाइन्टी सिक्स न्यूटन और इसमें एंगल जो है वो ज़ीरो डिग्री है। तो इसमें भी हमने एक्सेलरेशन और टेंशन इन्हीं फार्मूला से मालूम करनी है। स्टेप्स मैंने आपको बता दिए थे। सबसे पहले हम मासेस मालूम करेंगे, उसके बाद W one sine theta one और इनके जो है कंपोनेंट्स मालूम करेंगे ये, उसके बाद हमने लगाने हैं फार्मूलाज। तो ये मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, इनको सॉल्व करके इनके आंसर जो है वो आपने चेक करने हैं।